समर संगी जो दिल्ली में बहुत पहले करीब तीन-चार साल पहले एक छोटी सी प्रेस कॉंफरेंस हुई थी उसमें आगरे से हमारे दो-तीन समर संगी आये थे उनमेंसे एक समर संगी ने बताया बाद में कि कोई बहुत बड़ा सरकारी अफसर उनके पास आया जो बाम सेफ में काम करता था फिर वो बाम सेफ से अलग हो गया किसी अच्छे डेपार्टमेंट में था उस अफसर ने जो बाम सेफ में काम करता था उनके पास आकर कुछ रुपिया दिया और उनसे कहा कि आगरे में बाम सेफ का राश्टी अधिवेशन लगवाई ये आप सब जानते हैं बहुत सारी प्रकार की बाम सेफ और बाम सेफ के अलग अलग नाम से उसी पटन पे काम करने वाली संस्ता हैं सहाब कासी राम जी के बाद में तूट तूट कर बनी है उनमें से एक वो भी थी तो उसने पैसा दिया वो जो व्यक्ति था उसने हका बका रहा उसने का जी अधिविस्म कैसे होगा मैं तो लोगों को बला नहीं सकता मैं तो जानता नहीं कुछ बात रही होगी पर पैसा दिया तो उन्होंने वहाँ एक अरिज्मेंट किया उनका इक बोर्ड लगाया जिन सज्जन ने पैसा दिया था उनको अध्धक्षता करवाई उनकी अध्धक्षता का नाम दिया अध्धक्ष्य भाष्ण के लिए कहा कुछ दो चार पांच लोग और दर दर से पक गया वो जो अध्धक्ष महोदे थे उनको अध्धक्ष बनने का अध्धक्ष भाष्ण करने का और अध्धक्ष के नाम पर अपना स्वागा सत्कार करवाने का एक मानसिक जो कह सकते हैं कि वैभार क्यों बहुत साई लोग तो इसको मानसिक रोग कहेंगे रोग नहीं होता दरसल मांसिक राग होता है, राग से रोग बना है, तो मांसिक राग यानि जिसको कहते हैं, राग लग गया, देश लग गया, महमूर्ता, राग दोस्त, महमूर्ता, तो उनको राग लगा हुआ था, वो आए सही टाइम पे अपना बढ़िया कप्ड़े पैन पान के, बीची क बात खतम हो गई पर उनकी बात खतम हो गई हमारी बात खतम नहीं हो गई ऐसे मानसिक राग वाले ऐसे मानसिक रोग वाले ऐसे मानसिक बीमारी वाले ऐसे मानसिक फरफ़़ाहट वाले ऐसे मानसिक आदत में जो वहवार में आ चुके हैं ऐसे बहुत लोग पैदा हो चुके हैं पिछले 70 साल में भारत में और इसके पीछे जो देन है वो बाम सेफ की जो बीमार पॉलिसी है उसकी देन है क्योंकि सुरू सुरू में लोग नहीं सुनने आते थे साहब कासी नाम को पता था कि वो एक साधहन करमचारी है और करमचारी क कोई पावर है नहीं नौकरी भी छोड़ चुके हैं रूटी खाने को है नहीं जेम में पैसा नहीं है चपल भी टूटी फटी है साइकल भी बिना हवा की है तो बिना हवा की साइकल वाले आदमी की कोई हवा नहीं होती और समाज में उसकी कोई हवा नहीं बनती जिसकी साइ लगाया है काईक्रम में आना मैं आपका भाशन कराऊंगा आपका देश्य भाशन होगा आपका विशेष्ट अतिती में भाशन होगा आपका मुख्य अतिती में होगा आपका स्वागत होगा आपका सतकार होगा तो समाज में सतकार स्वागत भाशन के लिए जो हवा वाले लो बिलते थे और उसके बाद में फिर जो काम की बात कहनी थी जो सिखानी होती थी उसको वो अपने अद्धशिय भाश्रम में बोला करते थे वो काम की बात होती थी तो औरों की हवा दिखा दिखा कर सहाब कासी राम ने हमारे जैसे छोटे मोटे लोगों की हवा बनाने की आदमी हैं, बहुत बड़िया बोलते हैं, मुख्य अतिती रहे हैं, विशिष्ट अतिती रहे हैं, मुख्य वक्ता रहे हैं, विशियस वक्ता रहे हैं, इस्पेसल इन्वाइटी रहे हैं, तो वो साधान लोगों से मिलना बंद कर देते थे, और वो जीवन भर विशिष्ट औ और मुख्य विशिष्ट और मुख्य ही बने रहते थे, अपने घर में भी, अपने बाहर भी और अकलगी चलते थे, ऐसी लोग समासे, तो ये नुकसान उंदरों होता था, पर उठाना पड़ा, क्योंकि साधान लोगों को सिखाना है, तो इन लोगों की कुर्वानी देनी कर या संग्ठनों के टुकड़े करकर, विभाज़त करकर, सिर्फ इसलिए हैं, कि वो अध्यक्षता भाषन करें, वो अध्यक्ष रहें, वो मुख्य भाषन बाज रहें, मुख्य भाषन करता रहें, इसलिए वो अलग-लग तूटते चले गए, लोग चाहें भले सामने 20 ब और जिसको खाना खाना है वो सुने, और जिसको खाना नहीं खाना है वो चला जाए, तो लोग खाने के इंतियार में डटे रहते थे, एक खाना मिलेगा, तो खाने में तीन-तीन बज़ाय करते हैं, तीन, साड़े, तीन, चार, अध्यक्ष भाषन दो घंटे का, दो वज़ तक तो फालतू के भाषन सुने जाते थे, फिर वो अध्यक्ष भाषन अपने करता था, तो चार वज़े खाना मिलता था, तो भूका समाज खाने के वज़े से रुख जाता था, सुन लेता था, कुछ काम की बात ही मिल जाती थी, इसमें कोई शक नहीं, ये बीमारी हमारे ह कि जो समण नेता हैं, जो अभी नेता हैं, जो मालिक हैं अपने अपने संख्ठरों के, उनी में पाई जाती है, और कहीं नहीं है, और कहीं तो इतने ज़्यादा काईकर्म लगते भी नहीं, और कहीं इतने ज़्यादा सम्मेलन होते भी नहीं, और होते हैं तो उनके तरीके स सिर्ग काईदे से होते हैं पर यहां एक कमाल की बात है इस मानसिक बीमारी का कि बंदा खुद तो संख्ठर बनाएगा खुद अपने रिजदारों को दाय माय लोगों को संख्ठर में रखेगा खुदी पर्ची बनवाएगा खुद पर्ची कट रेगा या जेव से पैसा तो अपने ही काईकरम में जो इसने खुद पैदा किया खुद बनाया खुद उसका मालग है और लोगों से यह नहीं कह सकता ना इतनी शर insp बाकी है कि मैं इसका मालग हूं तो मेरे स्वागत करो तो अपने ही लोगों से ऐ अब माननिया फ़लाने हमारेरे राष्टिय संस्थ तो स्वागत क्यों करवा रहा है यह कौन सी बीमारी पाल ली है कि तेरा ही संग्ठन है तेरे ही लोग है तेरे ही कारे करता है और तू उट में ही स्वागत करवा रहा है यह कैसे मांसिक बीमार लोग आ गए यह कैसी मांसिक बीमारी है कि आदमी स्वागत सथकार के बिना नहीं करता है यह बीमारी बहुत जादा बरद चुकी है कि फ़सी की नीले रखी टोपी है कि लल रखी टोपी है किसी की सफ़ेद टोपी है यह टोपी सब गांधी एक बंच गई। सारे और साफे पिनाते रहते एक दूसरे को फिर होलसेल मार्किट से 50 रुपे की सफेज चादर आ जाती है तो लोगों ने अलमारियों में लाला के चादर भर रखी है टूपियां भर रखी हैं साफे भर रखे हैं मुणासे भर रखे हैं क्या करते हैं कोई भी आदमी आता है एक टूपिय उसे पनाते हैं दूसरी टूपिय खुद पेहनते हैं और फिर उसके वाटसेप पर फोटो डालते हैं एक गमचा उसे पनाते हैं एक गमचा खुद पेहनते हैं खुद उसको कहते हैं टूपिय पना वो लेके नहीं आया, कहीं तो ऐसे मांसिकर होगी है कि जब तक इस तरह का स्वागत ना हो, उनको स्वागत लगता है नहीं और ये बीमारी मीडिया में भी आ गई है जो ये दलित मीडिया अपने आपको चलाता है सो के आसपास ये लोग हैं दली में, और होका तो मुझे पता नहीं तो जो इनको बुलाते हैं, वो इनको खाना खर्चा देते हैं खाना खर्चा अनका जायज है क्योंकि यतनी दूर से आते हैं, जाते हैं तो उन्हें खर्चा तो चाहिए, कोई नोमिनल देता है, कोई जादा देता है पर खाना खर्चा के अलावा, ये उनको मंचों पर बुला बुला कर टोपियां पनाते हैं ये टोपियों की जो आदत है, यहां तक पहुँच गई है कि जिस आदमी से काम निकालना होता है, उसको टोपियां पना देते हैं और अगलावी टोपिय पहन के और गमचा लेकर बड़ा मस्त है, बड़ा खुस है ये जो मस्त लोग हैं, ये जो खुश लोग हैं, ये जो टोपियां पहन के घुम रहे हैं इन्होंने पूरे समाज में 70 साल में सारे अधिकार गवा दिये सब टोपि पहनने में लग रहें, गमचे पहनने में लग रहें, चादर उड़ने में लग रहें, फुल माला पढ़ाने में लग रहें किसी को यह होस नहीं है कि अरे पैन क्यों रहे हो इनको तुमने कौन से तीर मार दिये कौन सा तुम अधिकार बापिस लेके आ गए कौन सा अधिकार तुमने बचा लिया कौन सा काम किया है सतर साल में एक संग्ठन भी कि अगर अपने कारे करण में पूरा उद्देसे हो तो बता दो आप एनलेस्स का लेना और जिंद्गी में होगा भी नहीं क्योंकि संग्ठन अपने उद्देसे को प्राप्त नहीं करता कभी भी संग्ठन का उद्देश से होता है बस अपने आपको मेंटेन रखना और अगर उसके टुकडे हो जाए तो फिर उसके टुकडे को मेंटेन रखना और फिर उसके भी टुकडे हो जाए तो उसको टुकडे को भी बनाए रखना संग्ठन का किसी भी हलत में लोगों से कोई लेना दरना नहीं है क्योंकि संग्ठन को व्यक्ति जो बनाते हैं वो उसके मालिक होते हैं लोग नहीं बनाते हैं वो लोगों के पास चंदा लेने जरूर जाते हैं पर वो बनाए विक्तिन होते हैं इसलिए वो समाज की पिर्टी उत्तर दैत नहीं होते पर संग लोगों के द्वारा बनता है और लोगों का होता है और लोगों के लिए होता है इसलिए संग की गारंटी होती है कि उसके जो परणाम है वो 100% आते हैं 100% से ज़्यादा आते हैं देड़ सवेर हो सकती है वो आपके उपर है कि आप कितनी देज से जोडते हैं, कितनी तेज से काम करते हैं, पर संग के उदधे से जुरू प्राफ्थ होते हैं, दुनिया में जितने भी संग हैं, आप अगर देखोगे, तो उन्होंने सब अपने उद्धे से प्राप्त किये हैं, और जितने भी संग्ठन हैं, उनका कोई उद्धे से प्राप्त नहीं हो सकता, यह उनकी नियती है, इसलिए यह जो मांसिक बीमारी है, चादर ओडने की, टो अगल हो गए हो, अकल में पूरा भोसा भरा हुआ है, सारे अधिकार चला गए, और गमन डितना के संस्थापक अध्यक्ष, यह बीमारी यह जो मांसिक बीमारी है, इसको जब तक दूर नहीं करोगे, तब तक कुछ होने वाला नहीं है, और यह जो संग्ठन बनते हैं, जैस आदमी, तो एक होना चाहिए, यह जो सामाजी संग्ठन है अलग-लग होने का क्या मतलब है, एक सामाजी संग्ठन सभिचेंट है, तो एक होना चाहिए, यह जो लड़कों के दलबल है, तो अलग-लग होनी क्या जोत है, छात्रों का या लड़कों का एक संग्ठन होना चाहि यह जो महिलाओं के संग्ठने अलग-अलग है, इसका क्या मतलब है? तो महिलाओं के संग्ठन एक होने चाहिए, तो यह जितने अंबेट का भवान, कबीर भवान और बुद्ध बिहार और यह जितनी जगे बनी होई है, इनका अलग-अलग क्या मतलब है? यह सब एक जिगे हो और फिर ये सारे के सारी चीजह, एक जिगे होनी चाहिए, संग के अंदर आनी चाहिए और संग ही इनको चला सकता है, यही तरीका है, यही समिधान में दिया हुआ है, यही बावसाब ने लिया हुआ है और जिनका आप विरोध करते हो, वो भी इसी तरीके चलते हैं, उनके जो संग्ठनें, वो सब संग के अधिन होते हैं, संग के बिना मर्जी के उनमें कोई पत्ता नहीं हिलता, पर हमारे जितने संग्ठनें, वो सब आजात और मस्त हैं, वो ठीक ऐसे हैं, जैसे जंगल के कहीं से कोई टाइगर आता है, कहीं से कुछ आता है, ये सब भीड़ी आते हैं, तो अलगलग भीड़ो को उठा के ले जाते हैं, सारे मारे जाओगे, अगर संग में नहीं आए, सारे बच जाओगे, अगर संग में आए, जो संग में रहता है, वो शिकार करता है, और जो पर जैसे ही इस अनलग होता है उस पर शिकार करता है और अगर अकेला घुमता है तो कुट्टे उसको फार्ड देते हैं सेर अगर जुन्ड में रहता है तो ही सुर्चित रहता है चाहें बेसक आप कितने बड़े शेर हैं पर जब तक जुन्ड में नहीं रहेंगे आप सुर्चित नहीं हैं अकेले गोमेंगे तो कुत्तों का जुन्ड आपको फार देगा फिर आपके पास में चिल्लाने का वक्त में नहीं मचेगा संघंग नमामी, संघ में आये धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद तम्मं सरेनं ॲस्षामी संगं सरेनं गच्छामी तुम्तियां पी बुद्धं सेनं गच्छामी गच्छामु तूतियं पी दम्मंग सर्णु गच्छामु गच्छामु तूतियं पी दम्मंग सर्णु गच्छामु गच्छामु तूतियं पी संदु गच्छामु तूतियं पी संदु गच्छामु साथू, साथू, साथू